तो यार काफी दिन बाद मैं वीडियो डाल रहा हूं और सबसे पहले आप सभी को भी और मुझे भी मैं खुद अपने आपको कॉंग्राचुलेट करना चाहूंगा आप सब की लोगों की वज़ा से आज मेरे जो हैं थाउजन सब्सक्राइबर अलहम्दुलिल्ला कंप्लीट ह हो गए हैं और आप सब का ही यह जो साथ था सपोर्ट था यह थ्राउड बनावा था तो यह सब चीज जो है अचीफ कर पाए और उसका भी बताऊंगा जो मेरे वाचार हैं वह भी कंप्लीट हो गए हैं और उस पर भी डीटेल वीडियो बनाऊंगा कि जब आपके 1000 सब्सक् तो मैंने सोचा कि आपको भी पूरा स्टेप उसका एक्स्प्लेइन कर देता हूं कि जो लोग आ रहे हूं और उन्हें क्या करना चाहिए तो सबसे पहले जब आप लोग इंडिया से आओगे या कोई सी भी दूसरी कंट्री से आओगे if somebody is coming from different country टो जब आप यहां पर आओगे तो आप एक DL Extract जो होता है अपनी country का वो ज़रूर लेकर आना उसमें यह होता है कि आप कितने टाइम से गाड़ी चला रहे हो या जो बी आप vehicle वागेर चला रहे हो कितने टाइम से आप चला रहे हो और आपका record जो होता है पूरा authority है आपके जो zone की होगी वहाँ पे आप लेकर जाओ उसे और वहाँ पे जो officer होता है उसका sign उसके जरूर करवाना उसके बिना यहाँ पर वो valid नहीं होता है और जब आप वो चीज लेकर यहाँ पर आ जाओगे अब आप आप जाओगे अपने authority में जो भी आपके यहाँ पर आएगी सपोस्स मैं Kitchener में रह रहा हूँ अभी तो मैं Kitchener का example लेता हूँ अब मैं Kitchener गया सबसे पहले अब मैं वहाँ पर जाओँगा तो मुझे क्या चीज face करने पड़ेगी सबसे जले मैं अपलाए करूंगा जीवन लाइसंस के लिए जीवन लाइसंस होता है हमारा लर्न लाइसंस जैसे इंडिया में हमारा normal learner license बनता है वैसे यहाँ पर जीवन होता है LEARNER लाइसंस उसमें होता कि basically आपका जो है symbols होते हैं और road के जो है पूरा आपको उसमें knowledge test एक तरही के साब का knowledge test होता है और एक symbol test होता है तो इसमें test होते हैं और यह 40 questions होते हैं और आपको हर module में 16 questions जो हैं 2 module होते हैं तो दोनों में आपको 16-16 clear करने रहते हैं और जो Punjab अगेरा से भाई लोग वगेरा आ रहे हैं तो मैं बताते तो उनके लिए बहुत अच्छी information है मतलब अगर भाई थोड़ा English में हाथ तंग वगेरा है तो उसमें पंजाबी में भी पूरी PDF बनी वी है तो आप लोगों को गाफी जादा benefit होने वाला है और जब आप वो test clear करते हो अपना जो आपका G1 test है मतलब आपना जो test आप computer based test clear करोगे उसी दिन तो फिर आपको मिल जाएगा अपना G1 license G1 license आपको एक normal सा मिलेगा पहले जो कच्छा सा होते paper पे फिर आपको जो आपका license होएगा hard copy आती है यहां पे learner license की भी वो आपको mail हो जाएगा आपके mailing address पे guys कुछ आपका जो G1 license है वो रहेगा ऐसे I hope आपको दिखपा रहोगा camera में धंग से क्योंकि अभी sun भी काफी तेज आ रहा है तो चश्मा लगा के बैठा हूं मैं भी video बना रहा था मैंने क्या आज video बनाते है finally बनाईने काफी time से तो guys यार जब आप जाओगे ना अपने जीवन टेस्ट के लिए तो आपको मैं एक time बताता हूं सबसे सही time जो है जाने के लिए वो है 8 बजे 8 बजे किसी ना किसी तरीके से वहां पर अपने जो center है पॉच जाओ क्योंकि 8 बजे के बात जो भाई जो लाइन हो जाती है और अगर आपने मेरी रील नहीं देखी तो मैं रील डाल दूंगा जो शॉट्स है यूट्यूब पर शॉट्स देख लेना उसमें देख लेना भा होगे कि हम जो extract ले हैं उसका फाइदा क्या है benefit क्या है तो वह बताते हो आपको benefit क्या होता है अब जब गाइस आपने अपना G1 license बनवा लिया तो आपको एक G2 होते हैं यहां पर वह होता है intermediate license और G होता है complete license उसके बाद कुछ नहीं होता driving में फिर उसके बाद तो मतलब AZ व मतलब आप सारे privileges मिलते हैं बट जो जी वाला होता है वह उससे आप काम वगेरा भी कर सकते हो जैसे कि Amazon हो गया जो भी delivery services हो गई Uber हो गया जो skip the dishes वगेर होता है वो आप G2 पे भी कर सकते हो लेकिन Amazon जो Uber में जो होता है जो driving होता है और जो Amazon में होता है वो हमें पक्का जो permanent G license ह होता है वो required रहते हैं जो आप लोग अपना जो डील एक्स्ट्राक्ट लाए हो अब आपना authority में यह बोलना प्लीज के हमारा जो यह extract है हमारे पास experience है दो साल का अगर आपका जो experience है दो साल से उपर गया है तो वहां पर डल जाएगा और जो आपको G2 टेस्ट होता है देना classes ले ली and you think you are confident enough to drive के हाँ पर हम चला लेंगे तो आप जाओ G license का test दो and suppose if God forbid अगर आप लोग जो है fail हो जाते हो तो फिर आपको दुबारा से भाई G2 का test देना पड़ेगा जो case मेरे साथ हुआ तो इसलिए मैं आपको बता सकता हूं तो यार हुआ क्या था कि मतलब जब मै है गया अपने license के लिए तो blind spot check होता है यहां पर पूरी mundi घुमा के ना देखना होता है अपनी तो वो जो है मतलब मैंने हलिका सा घुमा के अपने turn करके देखा and उसने मुझे उस पर ही खाली fail करते है जी license में सोचो कितना मुश्किल रहता होगा और मतलब वो देखते भी है यह लोग अभी अभी आ रहे है एकदम इने मिल रहा है license बहुत कम लोग होते हैं जो पास करते हैं अपना G1 से G license न तो फिर मुझे देना पड़ा दुबार से G2 का test अब G2 पे आते हम तो बात करते हैं तो G2 का guys यह है जो 19 एर से नीचे रहते हैं उन पर बस restriction यह रहती है कि आज जो है आप 12 a.m. से लेके 5 a.m. तक गाड़े नहीं चला सकते हैं एकसेप्ट आपके बाद सारे privilege हैं आप कभी भी जा सकते हो कहें भी चला सकते हो नो रोक तो मतलब आप चलाओ बट G2 का license G2 का भी मैं आपको license इखा तो G2 में जो test होता है mainly आपको ना वो reverse parking करवाएंगे parallel parking कराएंगे और आपसे आपको uphill parking कराएंगे आपका मतलब एक normal सा city का test होता है कि आप चला सकते हो गाड़ी और ये सब ही मतलब normal सा ही देखते हो basic वाली जो चीज़े होती है हमारी वो देखते हैं और फिर आते हैं guys हमा तो जी लाइसंज पर जो होता है main license हमारा जी लाइसंस जो हमारा main license है जो की मेरा परसो ही आया है इसलिए मैं नहीं यह वीडियो बना रहा हूं और एक excited भी हो गया था मैं कि आप लोगों को भी अताता हूं तो पहले मैं जी लाइसंस मैंने दिया उसमें फेल हो गया फिर द चिक चिक बाजी करती है कलेज बाजी करती हैं आपको सीधा oh adversοι बहुत हैं जो ठीक भी होती है वह यह दो दो यह मेर होते हैं वह आपको क्लिकर और से टॉंप आ भी कले डिते हैं ऐप जी का में आपको बता दिता हूं Logikस I just आपको तेस्ट रहेगा वह रहेगा 15-20 जो आपका फिविंटी मिनट्स जो आपको ले कर जाते हैं हाइवे पर यह लोग है वे में आपका देखते हैं कि आप सबसे पहले स्टार्टिंग में आपको ले जाएंगे नॉर्मल आप रोड पे जाओगे तो बहुत देखेंगे कि आप स्कैन कर रहे हो सारे एरियास में नहीं कर रहे डंग से फिर आपकी लेन स्विच कर वाएंगे बोलेंगे प्लीज स्विच दा लेन वेनेवर इट इस सेफ देन आपको पूरा शोल्डर अपना गुमा ऐसे जो है अपनी पूरी नेक भूमान होएगा और शोल्डर चेक करन तो ब्लाइंड स्विच भी बोलते हों से तो आपको पूरा करके दिखाना रहेगा ऐसे ऐसे करके फिर आपको जो है हाइवे पे ले जाएंगे यह हाइवे पे आपका क्या होता है कि 90 की यहां पे केशनर में 90 थी स्पीड लेमिट हाइवे पे तो अब देखेंगे जैसे जाओगे एकदम आप मर्ज कर पारे हो ट्राफिक के साथ स्मूद्ली या नहीं और आप अपना शोल्डर चेक कर रहे हो जो ब्लाइंड पूट चेक है वह कर रहे हूँ या नहीं कर रहे डंग से अगर आप यह दो चीज़े कर देते हो डंग से और सारी चीज़े जो सिगनल का है वह सब ध्यान रखते हो तो भाई आप पास हो जाओगे और बस अपनी स्पीड वगएरा कंट्रोल रखना और अपनी गाड़ी को लोज मत होने जाएना बाकि आपको जी लाइसंस भी दिखा देता हूं अपना फैनली यह जी लाइसंस है जी लिखा है इस पर तो यह प पूछना कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स इस ओल्वेज ओपन फॉर यू गाइज और जो काईज यहां पर क्लासेज देते हैं वह अपने ही बहुत खास बंदे हैं अब्दुल भाई हैं अब्दुल रहीम बोबट नाम है उनका अब कोई मेरा रेफरेंस उन्हें देगा परचान जाते हूं मुझे तो बता देना उन्हें कि उन्होंने नंबर दिया और बड़ी ऐसे सिखाएंगे मैंने भूल रख है उन्हें जो भी कोई आये मेरे थू तो भाई उसे थोड़ा बड़ी ऐसे करवा देना और बाकी आपका क्लियर वगएरा करवा देंगे स्ट्रा मैंने कहीं नहीं गए और यूस पे जो है मेरे अभी कोई इतना अच्छा तो यहां पर जो क्रेडिट है वो कोई होई नहीं क्यूंकि एक साल आपको मिनिममम रहना पड़ते क्यानेडा में तब जाके आपको फैनांस मिलता है बट स्टेल देख रहा हूं मैं कि किसी तरीके स हो पाता है कुछ होता है तो बहुत जल्दी इंशालला कुछ बनता है तो अपडेट करूँ आप लोगों को और फिर देखते हैं कुछ न कुछ बढ़िया होएगा इंशालला नेक्स जो वीडियो दूँगा मैं आपको दूँगा अपार्टमेंट टूर की पूरा कर देना और बस आप से यह यह यार प्यार बनातिर और चैनल ऐसी बढ़ता रहे